हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपको C B S E class twelve applied maths में मोस्ट से भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको करवाएंगे, जो कि है डिफरेंशियल इक्वेशंस के अंदर लीनियर मेथड। आपकी बुक्स में ये टॉपिक गिवन है, हमने आपको करवाया नहीं था क्योंकि सिलेबस में मेंशन नहीं है। एंड सी बी एस ई के सैम्पल पेपर में आपने इस टॉपिक के क्वेश्चन देखे हैं और तमाम जो डिफरेंट डिफरेंट पब्लिकेशंस के सैम्पल पेपर हैं उनमें भी इस टॉपिक के सैम्पल पेपर हैं। तो इस बार अगर सी बी एस ई ने गेम करने की कोशिश करी तो उस गेम में एक क्वेश्चन इस टॉपिक का रह सकता है। और हम सी बी एस ई को गेम क्यों करने दें, क्यों हम सी बी एस ई को गेम करने दें, हम सी बी एस ई को इस बार गेम करने ही नहीं देंगे। तो that is why हम आपको छोटा सा टॉपिक आज करवाने आ गए हैं। इस बार सी बी एस ई बिल्कुल नंबर नहीं कट पाए कर पाएगी, सी बी एस ई बिल्कुल आप लोगों के साथ गेम नहीं कर पाएगी, हंड्रेड परसेंट मैं लिख के देता हूँ आपको। तो छोटा सा टॉपिक है, छोटा सा वीडियो जल्दी से फिनिश हो जाएगा। तो आज वीडियो में हम आपको डिफरेंशियल इक्वेशन का लीनियर मेथड है ना, इंटीग्रेटिंग फैक्टर के अंदर जो होता है उसको कंप्लीट लीनियर मेथड कहते हैं। तो लीनियर मेथड आपको मैं करवाऊंगा और इसी वीडियो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। छोटा सा टॉपिक है, बहुत मजा आएगा आपको, ठीक है। तो देखो अभी बात ऐसी है, लीनियर मेथड में जब इक्वेशंस होती है ना तो आपको यूजुअली आपके एग्जाम में दो टाइप का इक्वेशन देखने को मिलेगा, ठीक है भाई। दो तरह का लीनियर मेथड का इक्वेशन होता है, either dy by D x होता है, ठीक है, dy by D x के एडिशन में p into Y होता है, इक्वल टू में q होता है। और सेकंड आपको इसका रिवर्स मिलेगा, यानी कि dx के डिनोमिनेटर में dy मिलेगा, एडिशन में p into में x मिलेगा, इक्वल टू में q मिलेगा। तो ये दो type of linear differential equation आपको देखने को मिलेगा। तो इसी टाइप की इक्वेशन को लीनियर मेथड के अकॉर्डिंग सोल्व किया जाता है, क्योंकि इसको हम सेपरेट नहीं कर पाते। अगर सेपरेट हो जाता फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं थी, अपना वेरिएबल सेपरेट मेथड है, वैसे सोल्व कर लेते, बट ये सेपरेट नहीं हो पाता है। तो इसको हम ये इसी कैटेगरी में होती है, ये सेपरेट हो ही नहीं पाती है, ठीक है, ये सेपरेट हो ही नहीं पाती है, तो ये लीनियर मेथड से ही सोल्व होएगी। तो अगर ये इक्वेशन आपके पास में है, इसमें आप ध्यान रखिएगा जो हमारा p और q होता है, ठीक है, जो p और q होता है वो हमारे फंक्शन होते हैं, ठीक है भाई, वो हमारे फंक्शन होते हैं और फंक्शन होते हैं x terms में लिखे गए वाले, ठीक है ना, x power two, x power three, e power x, log x, ऐसे करके x power x notation में फंक्शन होते हैं। और यहाँ पे p और q जो है y वाले फंक्शन होते हैं, ठीक है ना, p और q जो है वो भी हमारे फंक्शन होते हैं, लेकिन ये फंक्शन y terms वाले होते हैं, ठीक है ना भाई। Y power to हो गया, y power three हो गया, e power y हो गया, e power पे टू वाई हो गया, log y हो गया, log to Y हो गया। तो जो भी कहानी होती है वो y terms में चल रही होती है, ठीक है। अगर फंक्शन नहीं हुए तो हंड्रेड परसेंट कांस्टेंट होंगे, ठीक है भाई। अगर फंक्शन नहीं हुए तो डेफिनेटली सौ प्रतिशत है कि वो आपके कांस्टेंट रहेंगे, ठीक है। या तो फंक्शन रहेंगे या तो कांस्टेंट रहेंगे, इन दोनों में से एक सीन रहेगा, दोनों में सेम सेम कैटेगरी चलती है, ठीक है।
नाउ अगर आपको इन इक्वेशंस को सोल्व करना है तो ये मेथड कहता है सबसे पहले इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड करो, ठीक है। सबसे पहले आपको इनमें इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड करने होते हैं, ठीक है भाई, इंटीग्रेटिंग फैक्टर, ठीक है। और अगर इंटीग्रेटिंग फैक्टर को देखें तो ये सिंपल सा I F होता है, इसको I F करके लिखते हैं। तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर I F होता है आपका ई की पावर पे, ठीक है ना, ई की पावर पे इंटीग्रेशन करना है जो पी टर्म है उसका, ठीक है। पी टर्म का इंटीग्रेशन कर दो, पी अगर एक्स टर्म में है तो विद रिस्पेक्ट टू एक्स कर दो, पी अगर वाई टर्म में है तो वाई के रिस्पेक्ट पे इंटीग्रेशन कर दो। तो सबसे पहला स्टेप होता है दोनों ही मेथड्स के अंदर इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड करना, ठीक है भाई, इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड करना। यहां से मैं वेरिएबल अभी रिमूव कर रहा हूं, ये आप अपने आप अंडरस्टूड कर लेना। अगर p x term में है तो इंटीग्रेशन x term में होगा, अगर p y term में है तो इंटीग्रेशन y term में होगा, सिंपल एकदम, ठीक है। तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ गया। इंटीग्रेटिंग फैक्टर के बाद भाई अगर आपको इन्हें सोल्व करना है फाइनली, ठीक है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर के बाद में अगर आपको इन्हें सोल्व करना है तो ये वाले कैटेगरी का क्वेश्चन कहता है आप y को मल्टीप्लाई कर दो इंटीग्रेटिंग फैक्टर से, इक्वल टू में q को मल्टीप्लाई कर दो इंटीग्रेटिंग फैक्टर से, लेफ्ट हैंड साइड का इंटीग्रेशन कर दो x variable के रिस्पेक्ट पे, सिंपल स्टोरी। सेकंड वाला पॉइंट कहता है यहाँ पे आप x को मल्टीप्लाई कर दो इंटीग्रेटिंग फैक्टर से, इक्वल टू में q को मल्टीप्लाई कर दो इंटीग्रेटिंग फैक्टर से, इनका इंटीग्रेशन कर दो आप वेरिएबल y के रिस्पेक्ट पे, सिंपल एकदम, ठीक है। और इनको ध्यान रखना काफी आसान है। अगर dy में y ऊपर है तो y पहले आ जाएगा, यहाँ पे dx में x पहले है तो x यहाँ पे आ जाएगा, है ना। न्यूमरेटर में x है तो यहाँ पे x आएगा, न्यूमरेटर में y है तो यहाँ पे y आएगा, ठीक है। और अगर ऊपर y है तो ऊपर देखो यहाँ पे न्यूमरेटर y है, y और y match होता है, यहाँ पे x है तो यहाँ पे x और x match होता है, तो dx है x match होता है तो p और q आपके y terms वाले फंक्शन होंगे। यहाँ पे y है, इधर भी y है, दोनों तरफ y है, दो टर्म्स y हैं तो p और q automatic आपके x term वाले होंगे। बिल्कुल सिंपल है, बहुत आसान है। और कभी कभी हमें क्वेश्चन में ये वाली फॉर्म बनानी पड़ती है, तो फॉर्म बनाने के लिए आप ध्यान रखेंगे, देखो क्योंकि p और q दोनों ही y terms वाले हैं, p और q दोनों ही x term वाले हैं, तो अगर क्वेश्चन को देख करके आपको फीलिंग आएगी कि x वाले फंक्शन ज्यादा हैं, x variable आपको ज्यादा नजर आ रहा है, तो ज्यादा वेरिएबल x तो यहाँ पे नजर आएगा जहाँ पे p और q x term वाले होते हैं, तो ये वाला डिफरेंशियल इक्वेशन बनेगा, है ना। फिर उसके बाद आगे कहानी सोल्व होएगी। अगर आपको अपने को एग्जाम में y variable ज्यादा नजर आते हैं, है ना, क्वेश्चन को हम एनालाइज करेंगे, अभी मैं क्वेश्चन दिखाऊंगा आपको, उसमें एनालाइज करेंगे तो हमें दिख रहा है कि यार इसमें तो y बहुत ज्यादा है, तो y अगर बहुत ज्यादा है तो p और q y तो सेकंड वाले केस में होते हैं, तो dx upon में dy हमें डिफरेंशियल इक्वेशन कुल मिलाकर के बनाना है। ठीक है भाई, तो बिल्कुल सिंपल है। ये डिफरेंशियल इक्वेशन दो टाइप की रहती हैं, इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड करना है। आपने अपने सैंपल पेपर में इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड करने का क्वेश्चन देखा था, और बाकी के रिमेनिंग सैंपल पेपर की बात करें तो उनमें इनको सोल्व करने का भी तरीका था। तो मैं आपको पूरा फुल फ्लैश करवा दूंगा, घबराने वाली बात नहीं है। इंटीग्रेटिंग फैक्टर ही आपके एग्जाम में आएगा तो कर देना, कोई इशू नहीं है, आसान है। ठीक है, चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। ठीक है, इस पे आ जाइए। ठीक है, पहला क्वेश्चन ये वाला करेंगे, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, dy by D x. देखो साफ साफ बना के दिया हुआ है dy by D x, है ना। अगर साफ साफ dy by D x बना के दिया हुआ है तो आप ऑटोमेटिक समझ जाओ फर्स्ट वाली टाइप का क्वेश्चन है। dy by D x के एडिशन में p into Y के इक्वल टू में q, ठीक है, वो वाला क्वेश्चन है ये। तो ये आप मानो क्लास का हमारा पहला क्वेश्चन है और सॉल्यूशन में आप नोट करेंगे, इसी को वापस नोट करो। ठीक है, dy by D x है, dy by D x के एडिशन में आपको मालूम है ना y अलग होता है और बाकी p अलग हो जाता है। देखो यहाँ पे ध्यान से, y अलग है p अलग है, तो y को आप इसको अलग कर लो, बाकी अलग करके नोट कर दो, तो ऐसे आ जाएगा वन बाई एक्स। ठीक है, वन बाई एक्स अलग हो गया, y आ गया और x power to आ गया, इक्वेशन नंबर वन है। ठीक है भाई, dy by D x के आते हैं y अलग हो गया, वन बाई एक्स अलग हो गया, x power to अलग हो गया, तो इक्वेशन नंबर वन आ गया। ठीक है, इसके बाद में इसका जनरल इक्वेशन नोट करो। ठीक है, इसको नोट करने के बाद जनरल इक्वेशन नोट करो, dy by D x है, dy by D x के एडिशन में p into में y है, इक्वल टू में x power to है, इक्वेशन नंबर टू है। ठीक है भाई, फर्स्ट इक्वेशन सेकंड इक्वेशन, दो इक्वेशन हमारे पास हैं, इन दोनों इक्वेशन को आपस में कंपेयर करो। ठीक है, तो बाय कंपेयरिंग, ठीक है, दोनों को आपस में हम कंपेयर करेंगे। सो बाय कंपेयरिंग, कंपेयरिंग करने पे जो y के साथ में p लिखा हुआ है वो y के साथ में वन बाई एक्स के इक्वल आएगा, तो p का वैल्यू निकल के आता है वन बाई एक्स है। एंड जो, अरे यहाँ पे एक्स स्क्वायर को लिखा हमने, ये तो q है ना भाई, ये तो q है यहाँ पे। ठीक है, जनरल इक्वेशन में q होता है, तो इक्वल टू में जो राइट हैंड साइड पे q है वो इक्वल टू में राइट हैंड साइड पे x power to है, तो हमारे q का आंसर आता है x power to है। ठीक है भाई, हमारे q का आंसर निकल के आता है x power to है। तो सबसे पहले इंटीग्रेटिंग फैक्टर, ठीक है भाई, सबसे पहले आपको फाइंड कर लेना है इंटीग्रेटिंग फैक्टर, जिसको कहते हैं I F. तो I F integrating factor, e की पावर पे इंटीग्रेशन करना है p का, p x term में है तो x के रिस्पेक्ट पे होगा, तो you will write e की पावर पे वन अपॉन एक्स का हम इंटीग्रेशन करेंगे। अरे वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन तो log x होता है, तो यहाँ पे सिंपल log x आएगा, कांस्टेंट हमें ऐड नहीं करना है इसके अंदर, because हम कंप्लीट इंटीग्रेशन नहीं कर रहे हैं, सिंपल उसका थोड़ा यूसेज कर रहे हैं, तो कांस्टेंट ऐड नहीं होगा। ठीक है, अब ये आपको हमने सिखाया था, ये जो बेस पे e है और जो ऊपर x है आपस में चेंज हो जाएंगे, तो ऐसे x आ गया और ऊपर पे log e चला गया, ठीक है ना। जो बेस है और जो log का बेस है दोनों आपस में चेंज हो जाएंगे, तो x नीचे और e ऊपर। अब log e का वैल्यू तो आपको मालूम है वन होता है, मालूम है नहीं मालूम है? log e का वैल्यू वन होता है, तो log e का वैल्यू वन है, तो आपका इंटीग्रेटिंग फैक्टर सिंपल सा x आ गया, ठीक है भाई। x power ऊपर वन करके लिखोगे ना तो x power one का मतलब है सिंपल सिंपल x आ गया, ठीक है भाई। इंटीग्रेटिंग फैक्टर की वैल्यू जो है वो x आ गई। तो अगर एग्जाम में आपको बोलेंगे फाइंड the integrating factor, तो बता देना भाई x answer है, सिंपल एकदम, टेंशन लेनी नहीं है। What is the integrating factor? तो x is the integrating factor. Integrating factor के बाद क्वेश्चन बोलेंगे सोल्व करो, तो सोल्व कर दो। और ना ऊपर अगर y है तो y से स्टार्ट करेंगे, y को मल्टीप्लाई करना है इंटीग्रेटिंग फैक्टर से, q को मल्टीप्लाई करना है इंटीग्रेटिंग फैक्टर से, इनका इंटीग्रेशन करना है x variable के रिस्पेक्ट पे, ठीक है ना। इंटीग्रेशन करना है x variable के रिस्पेक्ट पे, सो y same रहेगा, इंटीग्रेटिंग फैक्टर x है तो x आएगा, equal to whole integration, q का आंसर x power to है तो वो आएगा, इंटीग्रेटिंग फैक्टर x find करा है और यहाँ पे सिंपल dx आएगा। दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो x into Y है इक्वल टू इंटीग्रेशन, दोनों में पावर ऐड कर लो, x power three है, सिंपल सा dx है, तो x into Y का आंसर जो है x power four के डिनोमिनेटर में फोर, वही सिंपल इंटीग्रेशन है ये तो, x power four by four और एडिंग कर दो कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन, ये आंसर हो गया, ठीक है ना बॉयज एंड गर्ल्स। ये हमारे क्वेश्चन का आंसर हो गया। तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। टू मार्क्स में इंटीग्रेशन जो के जो क्वेश्चन बनेंगे ना, सॉरी थ्री मार्क्स, इंटीग्रेशन का क्वेश्चन थ्री मार्क्स में आएगा डायरेक्ट। तो सी बी एस ई गेम करेगी तो इंटीग्रेशन के साथ में ये वाला क्वेश्चन ऐड कर देगी, ठीक है ना। फाइव मार्क्स फोर मार्क्स में ये वाला क्वेश्चन नहीं आने वाला, आएगा तो थ्री मार्क्स में आएगा, ठीक है भाई, थ्री मार्क्स में आएगा और इंटीग्रेशन की चॉइस के साथ में आएगा, ठीक है। तो ये आपके सामने सिंपल सा क्वेश्चन है। मैंने I think बोला है इंटीग्रेशन की चॉइस में आएगा, है ना, यही बोला ना मैंने। डेफिनेटली होगा वैसा नहीं कह सकते, लेकिन तीन नंबर में ये क्वेश्चन आ सकता है। अगर इंटीग्रेशन का वहां से हट गया तो अपना क्या कहते हैं, क्या बोलते हैं भाई, डिफरेंशियल इक्वेशन के साथ में डिफरेंशियल इक्वेशन का चॉइस आ जाएगा, वेरिएबल सेपरेबल के साथ में इस टॉपिक का चॉइस आ जाएगा, ऐसे हो जाएगा। तो हम चांस क्यों लें भाई, अगर ऐसा छोटा सा क्वेश्चन आएगा जो हमें तीन नंबर दिलवाएगा तो हम तो फटाफट कूद के सोल्व करेंगे इसको। कितना सिंपल सा क्वेश्चन है भाई ये तो। इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड कर लो और यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करके री इंटीग्रेशन करके आंसर फिनिश कर लो, सिंपल एकदम, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं, देखिए इसको करेंगे, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन देखिए, ठीक है ना, dy by D x है, सोचना ही नहीं है भाई, dy by D x है, डी वाई अपॉन में डी एक्स है, सोचना मना है, dy by D x है तो लिखो। ये क्वेश्चन नंबर टू कर रहे हैं हम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू में सॉल्यूशन, ठीक है, सॉल्यूशन में दोबारा नोट करो, dy by D x है, dy by D x के एडिशन में टू इंटू वाई है, इक्वल टू में सिक्स इंटू में ई पावर एक्स है, इक्वेशन नंबर वन है।
फिर dy by D x वाला आप जनरल इक्वेशन नोट कर दो, तो वो dy by D x होता है, dy by D x में p into Y होता है, इक्वल टू में q होता है, सेकंड इक्वेशन है, ठीक है भाई। फर्स्ट इक्वेशन है, सेकंड इक्वेशन है, दोनों को कंपेयर कर लो। तो बाय कंपेयरिंग, ठीक है ना, दोनों को हमें कंपेयर करना है, तो बाय कंपेयरिंग दोनों को कंपेयर करेंगे तो देखो भाई y के साथ में p है तो y के साथ में टू है, यानी कि p का वैल्यू सिंपल टू है, ठीक है ना भाई, p का वैल्यू जो है वो टू है। जो इक्वल टू में q है वो इक्वल टू में इसके इक्वल है, तो q equal to में सिक्स इंटू में एक्सपोनेंट है, ठीक है ना भाई, q equal to में सिक्स इंटू में एक्सपोनेंट है। इसके बाद में integrating factor, so integrating factor का वैल्यू e की पावर पे इंटीग्रेशन करना है p का। ये भी यहाँ पे वेरिएबल x term में है ना सब, ये p और q x term वाले हैं, हालांकि p constant है लेकिन q तो x term वाला है, तो x के अकॉर्डिंग इंटीग्रेशन करेंगे। तो भाई e की पावर पे टू का इंटीग्रेशन करना है आपको, टू कांस्टेंट है तो कांस्टेंट के साथ वेरिएबल आ जाएगा, तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर बना e power to x, बिल्कुल सिंपल है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर है e power two x. Now if integrating factor e power two x है, क्वेश्चन बोलेगा सोल्व करो, फटाफट से कर देंगे, ठीक है। ऊपर y है तो y को मल्टीप्लाई करना है इंटीग्रेटिंग फैक्टर से, इक्वल टू में q को मल्टीप्लाई करना है इंटीग्रेटिंग फैक्टर से, दोबारा से इंटीग्रेशन कर देंगे, वेरिएबल हमारे x term वाले हैं तो x के अकॉर्डिंग। सिंपल एकदम, बहुत सिंपल है, बिल्कुल आसान है। y को इंटीग्रेटिंग फैक्टर कर दो, इंटीग्रेटिंग फैक्टर आपने ई टू एक्स फाइंड करा है, इक्वल टू में इंटीग्रेशन q की वैल्यू सिक्स ई एक्स है, ठीक है भी सिक्स ई एक्स है, इसके साथ में ई टू एक्स है और इसका हमें इंटीग्रेशन करना है, ये सेम रहेगा, y into में ई टू एक्स है इक्वल टू में सिक्स को आप आगे कर लो, इन्हें ऐड कर लो, तो सिक्स ई थ्री एक्स हो जाएगा और यहाँ पे सिंपल ऐसे है भाई। एक्सपोनेंट का इंटीग्रेशन my dear student, आपने तो इतना हाई लेवल का इंटीग्रेशन पढ़ लिया, ये तो कुछ भी नहीं है अब, ठीक है, ये तो कुछ भी नहीं है भाई। सिंपल ई थ्री एक्स का इंटीग्रेशन, तो ई टू एक्स के इक्वल टू में सिक्स सेम रहेगा, ये ई थ्री एक्स है, डिनोमिनेटर में थ्री आ जाएगा क्योंकि एक्स का कोफिशिएंट तीन है, और साथ में एडिंग करेंगे वैल्यू सी। थ्री और सिक्स को कट करके अगले वाले स्टेप में आंसर कंप्लीट कर देंगे। तो y into में ई टू एक्स है इक्वल टू में टू इंटू में ई थ्री एक्स है, एडिशन में c है, ये हमारे क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है भाई, ये हमारे क्वेश्चन का आंसर है। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन, थोड़ा कॉन्फिडेंस आ रहा है कि अरे ये तो सब बिल्कुल आसान था, है ना, लेकिन सिलेबस में नहीं था इसलिए मैंने पहले आपको नहीं करवाया था, बट सी बी एस ई game कर सकती है तो अभी करवा रहा हूँ, क्या दिक्कत है, आसानी तो है, है ना भाई, आसानी तो है, कौन सी बड़ी बात है, बिल्कुल सिंपल है, है ना भाई, बिल्कुल सिंपल सिंपल बात है। ये देखिए आप, ठीक है ना, ये वाला क्वेश्चन देखिए। अब देखो इसमें तो एक नंबर मिलेगा आपको इसको जनरल इक्वेशन बनाने का, ठीक है ना, तीसरा क्वेश्चन कर रहे हैं तो एक क्वेश्चन तो इसके अंदर इसको जनरल इक्वेशन बनाने का मिलेगा।
जनरल इक्वेशन का मतलब क्या, यहाँ पे dy by D x के साथ x लगा हुआ है, ध्यान से देखो आप, है ना, dy by D x के साथ में x लगा हुआ है तो x वहां से हटाना पड़ेगा। ये प्रिंसिपल लीनियर मेथड की डिफरेंशियल इक्वेशन नहीं है, इसको हमें मॉडिफाई करना पड़ेगा, ठीक है, इसे हमें मॉडिफाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पे लिखेंगे सॉल्यूशन। सॉल्यूशन में हमें ये x value को यहाँ से हटाना है, या पहले क्वेश्चन नोट कर लो, x के साथ में dy by D x है, ठीक है भाई, dy by D x के एडिशन में टू इंटू वाई है, इक्वल टू में x power to है। इसे इक्वेशन वन नहीं मानेंगे क्योंकि जो लीनियर मेथड है वो कहता है dy by D x होना चाहिए या तो d x upon d y होना चाहिए, इनके साथ में कोई कांस्टेंट कोफिशिएंट नहीं चलेगा, अगर है तो हटाओ। तो हमें इनको अब यहाँ से रिमूव करना पड़ेगा, ठीक है भाई। तो रिमूव कैसे करेंगे, पूरी की पूरी हम इक्वेशन को वैल्यू x से डिवाइड कर देंगे। तो x पहले से है, हमने इसको x से डिवाइड कर दिया, साथ में dy by d x same रहेगा, ठीक है, dy by d x same रहेगा, एडिंग टू है, डिवाइड में x आ गया और y same रहेगा, और यहाँ पे x power to है, डिवाइड में x आ गया, बाकी बिल्कुल एकदम बिल्कुल सेम है। कंप्लीट इक्वेशन को हमने x से डिवाइड करा, तो यहाँ पे तो वन हो गया, वन को नोट करने की नीड नहीं है, तो simple d y by d x आ गया, ठीक है भाई। D y by d x है, एडिशन टू बाई एक्स को ब्रैकेट पे कर लेंगे क्योंकि ये आने वाले टाइम पे p का काम करेगा, इसको कैंसिल करके x कर लो, ये इक्वेशन वन है, ठीक है boys and girls, this is the equation number one. Now अगर ये इक्वेशन वन है तो now write down the general equation, ठीक है, ये इक्वेशन आ गया। अब यहाँ पे जनरल इक्वेशन, तो dy by d x, dy by d x के एडिशन में p into में y है, इक्वल टू में q है, सेकंड इक्वेशन है। दोनों को फटाफट कंपेयर कर लेंगे, तो बाय कंपेयरिंग, ठीक है जी, दोनों को हम कंपेयर करेंगे। तो हमने किया कंपेयर, इनको कंपेयर करने पे y के साथ में p है, y के साथ में टू बाई एक्स है, तो यानी कि जो p का आंसर है वो हमारा टू बाई एक्स है, साथ में q value equal to में, ये इक्वल टू में q है तो इक्वल टू में x है, तो इक्वल टू में सिंपल x आ गया, है ना। जैसे पहला क्वेश्चन किया था वैसे ही तो हो गया अब ये। तो फटाफट से इंटीग्रेशन सॉरी इंटीग्रेटिंग फैक्टर, ठीक है, अभी फटाफट स्पीड से इंटीग्रेटिंग फैक्टर करेंगे। तो आप यहाँ पे नोट करेंगे भाई इंटीग्रेटिंग फैक्टर इक्वल टू में एक्सपोनेंट की पावर पे हमें इंटीग्रेशन करना है इस p वाली वैल्यू का, है ना, और p x term में है तो x term पे करेंगे, है ना, x के अकॉर्डिंग इंटीग्रेशन करेंगे। तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर है e की पावर पे p है two by x, two by x का इंटीग्रेशन करना है, तो भाई टू को आगे कर लेंगे और वन बाई एक्स का सिंपल सा log x हो जाएगा, ठीक है भाई। इस तरीके से e की पावर पे टू log x है, वेरिएबल x और e दोनों इंटरचेंज हो जाएंगे, ठीक है ना भाई, x और e interchange हो जाएंगे, तो x की पावर पे टू है और साथ में log e हो जाएगा, log e one होता है तो x power to है, सिंपल यही आंसर है, है ना भाई। और क्या करेंगे, सिंपल ये इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ गया आपके पास में। Now if this is the integrating factor, question कहेगा सॉल्व करो, अरे तो बिल्कुल आसान है भाई, टेंशन क्योंकि बात ही नहीं है।
y को मल्टीप्लाई करना है इंटीग्रेटिंग फैक्टर से, q को मल्टीप्लाई करना है इंटीग्रेटिंग फैक्टर से, इनका दोबारा इंटीग्रेशन करना है हमें x के रिस्पेक्ट पे। तो y into में इंटीग्रेटिंग फैक्टर, y into में x power to है इक्वल टू q का आंसर सिंपल सा x है, multiply integrating factor x power two है, इनका वापस हमें इंटीग्रेशन कर देना है। इसे आप ध्यान से देखो, मल्टीप्लाई कर दो, बिल्कुल simple, y into x square या एक्स स्क्वायर वाई लिख दो इसको, ठीक है। इक्वल टू में ये x power three हो गया, x power three का इंटीग्रेशन करते हैं, पावर में वन ऐड करना है, x power four by four है, एडिशन c है और x square के साथ में y है। तो ये हमारे क्वेश्चन का आंसर हो गया जी, ठीक है भाई, ये हमारे क्वेश्चन का आंसर हो गया, सिंपल एकदम। फाइंड इंटीग्रेटिंग फैक्टर सब्स्टिट्यूट करके री इंटीग्रेशन करके फटाफट आंसर आ जाता है। और ये क्वेश्चन आया तो थ्री मार्क्स आपको दिलवा के जाएगा। और देखो कितना इजी क्वेश्चन, इजी लेवल का क्वेश्चन है ये, बिल्कुल simple level, easy level question. मैं तो कहता हूँ बहुत आसान है ये, वेरी वेरी सिंपल यार, क्या दिक्कत है इसके अंदर। आगे बढ़ जाएं, समझ आ रही है कहानी आपको? तो शेयर कर दो यार, शेयर क्यों नहीं कर रहे भाई? हम आपको एक्सपेक्टेड एक्सपेक्टेड चीजें करवा रहे हैं, शेयर क्यों नहीं कर रहे भाई? शेयर करो जल्दी से, ठीक है। इस पे आ जाओ अब, ठीक है, इस वाले क्वेश्चन पे आ जाइए, ठीक है। बहुत ही जेन्युइन क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है ना, बिल्कुल ही जबरदस्त लेवल का क्वेश्चन है ये वाला। तो क्वेश्चन देखो क्या कहता है, कहने की तो बाद में बात है भाई, यहाँ पे देखो कहीं पर भी आपको ध्यान से देखो इस पूरी इक्वेशन को, बिल्कुल केयरफुल तरीके से देखो, इसमें आपको जनरल इक्वेशन बनाना पड़ेगा यार, है ना। जनरल इक्वेशन या तो dy by D x के साथ में p into Y के साथ में q, या फिर d x upon d y के साथ में p into x के साथ में q, हमें खुद से बनाना पड़ेगा। तो चेक करो इसके अंदर x और y में से क्या ज्यादा है, ठीक है, इसमें x और y में से आपको क्या ज्यादा नजर आता है। तो आप कहेंगे सर यहाँ पे तो x ज्यादा है, इधर भी x है, इधर भी x है, इधर भी x है, तो x variable ज्यादा है। x variable ज्यादा कहाँ पे होता है? जहाँ पे p और q दोनों ही x term में होते हैं, दोनों ही x term में होते हैं, इसका मतलब dy by D x वाला फॉर्म बनेगा ये। तो dy by D x बिल्कुल सही लिखा हुआ है, बस इसके साथ में y वाला टर्म और नोट कर लो, यानी कि ये जो माइनस में टू एक्स है ना, इसको यहाँ पे ले आओ। तो ये नंबर कौन सा है जी? फोर नंबर है, लिख दो यहाँ पे, ये फोर नंबर क्वेश्चन है। फोर नंबर क्वेश्चन में सॉल्यूशन, सॉल्यूशन में आप नोट करेंगे भाई वन प्लस में एक्स पावर टू है, इसके साथ में dy by D x है, ये वाली टर्म यहाँ पे आके ऐड होकर के टू एक्स वाई हो जाएगी और इक्वल टू में सिंपल सा फोर एक्स पावर टू है, ठीक है भाई, इक्वल टू में सिंपल सा फोर एक्स पावर टू है। तो बस इसको अब हमें सोल्व करना है, और सोल्व करने के लिए dy by D x को पहले हमें वन बनाना पड़ेगा। यस और no? D y by d x को we need to make one. तो वन बनाने के लिए क्या करेंगे, पूरी इक्वेशन को डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पे अपने पास आता है वन प्लस में एक्स पावर टू है, डिवाइड में भी वन प्लस में एक्स पावर टू है, साथ में dy by D x है।
ठीक है भाई, d y by d x है, एडिशन पे टू इंटू एक्स है, डिनोमिनेटर पे one plus x power two है, इसको आप साथ में मतलब y है टू एक्स वाई के साथ ऐसे है, और इक्वल टू में फोर एक्स पावर टू है, डिनोमिनेटर पे वन प्लस में एक्स पावर टू है। ठीक है, पूरी कंप्लीट इक्वेशन डिवाइड हो जाएगी। डिवाइड करने के बाद ये कैंसिल हो गया, कैंसिल होने पे आपके पास आया d y by d x है। ठीक है भाई, d y by d x है, एडिशन में अब यहाँ पे आपको पी अलग करना होता है ना, y के साथ वाला नंबर p होता है, तो वो इसको वैसे लिख दो भाई। ये सिंपल सा टू एक्स है, डिनोमिनेटर पे वन प्लस में एक्स पावर टू है, ठीक है ना, one plus x power two है, क्लोज करके y आएगा, इक्वल टू में four into x power two है, डिनोमिनेटर में वन प्लस में एक्स पावर टू है। ठीक है भाई, यही तो होगा, और क्या करेंगे इससे ज्यादा हम, तो सिंपल हमने नोट कर दिया। This is the genuine equation, बढ़िया इक्वेशन है ये, कोएफिशिएंट वन है, p आपको साफ साफ नजर आता है, तो पहला इक्वेशन आ गया। अगर ये पहला इक्वेशन है तो अब यहाँ पे दूसरा जो अपना जनरल सोल्यूशन होता है वो लिख दो। तो d y by d x है, ठीक है भाई, d y by d x है, एडिशन में p into Y है और इक्वल टू में q है, ये सेकंड इक्वेशन है। ठीक है, ये सेकंड इक्वेशन है, दोनों को कंपेयर कर लो, p और q note कर लो। ठीक है, तो बाय कंपेयरिंग, ठीक है, दोनों को हम कंपेयर करेंगे, तो बाय कंपेयरिंग कंपेयरिंग करने पे आता है कि जो हमारे p का वैल्यू है वो टू इंटू एक्स के डिनोमिनेटर पे वन प्लस में x power to है, है ना, y के साथ में ये, y के साथ में ये, तो p का वैल्यू है, साथ में q का जो आंसर है ये equal to q equal to ये है, तो four into x power two के डिनोमिनेटर पे वन प्लस में x power to है। ठीक है, बहुत आसान है, बहुत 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 आसान। ठीक है, P आ गया, Q आ गया, P और Q आने के बाद में <clears throat> यहाँ पार्टीशन करेंगे, ठीक है, पार्टीशन करके इंटीग्रेटिंग फैक्टर करेंगे। ठीक है, अभी इंटीग्रेटिंग फैक्टर, तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर इक्वल टू में एक्सपोनेंट की पावर पे हमें p का इंटीग्रेशन करना है x के रिस्पेक्ट पे, तो आंसर बनेगा e की पावर पे, ये p का वैल्यू आपके पास में टू एक्स है, टू एक्स के डिनोमिनेटर पे वन प्लस में x power to है और यहाँ पे सिंपल dx है। भाई आपने इतना तगड़ा तगड़े लेवल का इंटीग्रेशन किया हुआ है, ये सिंपल है, ये बहुत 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 ज्यादा सिंपल है। कैसे सिंपल है, क्या आपको याद है अगर इंटीग्रेशन करते हैं हम, ऊपर डेरिवेटिव प्रेजेंट रहता है और अगर डिनोमिनेटर पे फंक्शन है, ठीक है, फंक्शन है और डेरिवेटिव है, तो आप इसका आंसर लॉग फंक्शन लिखते हो। अरे याद है या नहीं, लॉग फंक्शन लिखते हो इसका आंसर आप, तो यहाँ पे log one plus x power two आ जाएगा। मानते नहीं मानते? अगर आप इसका डेरिवेटिव करोगे, वन का डेरिवेटिव जीरो, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स, तो टोटल मिलाकर ये टू एक्स है, तो टू एक्स ही तो यहाँ पे नोट हो रखा है, है ना, वन प्लस एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स यहाँ पे नोट हो रखा है, तो बस बात हम समझ गए, आंसर हमारा log one plus x power two बनेगा।
ठीक है ना। यहाँ पे आप नोट कर दो, e की पावर पे log है और साथ में वन प्लस में x power to है, यह आपका आंसर बनता है। Now e और जो ये वाला ब्रैकेट है चेंज हो जाएगा आपस में। अरे अभी तक कितने सारे क्वेश्चन करे हमने, चेंज करते आए हैं, तो यहाँ पे भी चेंज हो जाएगा। तो आप लिखेंगे भाई वन प्लस में x power to है, साथ में log e है, log e हटके वन हो जाएगा तो वन प्लस में x power to आता है, ठीक है भाई, वन प्लस में x power to आता है, बिल्कुल सिंपल। तो ये आपका इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ गया। अब सॉल्व कर दो, ठीक है, इसको फटाफट से सॉल्व कर दो। सॉल्व करने के लिए y को मल्टीप्लाई करना है इंटीग्रेटिंग फैक्टर से, q को मल्टीप्लाई करना है इंटीग्रेटिंग फैक्टर से, दोबारा इंटीग्रेशन कर देंगे x के रिस्पेक्ट पे। तो भाई y के साथ में इंटीग्रेटिंग फैक्टर वन प्लस में x power to है और q, q अपने पास में फोर एक्स पावर टू के डिनोमिनेटर पे वन प्लस में x power to है, मल्टीप्लाई इंटीग्रेटिंग फैक्टर वन plus में x power to है, वापस हम इनका इंटीग्रेशन करेंगे, ठीक है ना, वापस हम इसका इंटीग्रेशन करेंगे। तो अब तो कुछ बचा ही नहीं इसके अंदर। देखो ये वाली सेम टर्म, ये वाली सेम टर्म कैंसिल, तो फोर एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन करना है आपको भाई, है ना, किसका इंटीग्रेशन करना है, फोर एक्स स्क्वायर का। तो y के साथ में वन प्लस में x power to है, इक्वल टू में इंटीग्रेशन है फोर एक्स पावर टू का विद रिस्पेक्ट टू x, ठीक है भाई। फोर सेम रहेगा, पावर टू का इंटीग्रेशन आपको करना है, ठीक है ना, फोर सेम रहने दो, पावर टू में वन प्लस करोगे तो पावर थ्री है, डिनोमिनेटर में थ्री है, एडिशन इसमें सी हो जाएगा, इसको four plus one plus x square लिख दो, ये आंसर हो गया आपका, ठीक है बॉयज एंड गर्ल्स, ये हमारे क्वेश्चन का आंसर हो गया, बिल्कुल सिंपल है ना, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, बिल्कुल हमने प्यार से करा। अभी तक कोई भी ऐसी चीज नहीं आई जो आपने ना पढ़ी हो, बताओ मुझे, आई है तो मुझे बता दो। दो सिंपल से फॉर्मूले हैं ना, इंटरचेंज करना है और कुछ नया तो नहीं पढ़ा आपने, इंटीग्रेशन पुराना ही है, दो बार इंटीग्रेशन हो रहा है, कोई बात नहीं, होने दो, है ना। अगर इंटीग्रेशन का डायरेक्ट क्वेश्चन के साथ ये वाला चॉइस में आता है तो मैं कहता हूँ इसको अटेम्प्ट कर देना, हंड्रेड परसेंट आप इसको अटेम्प्ट कर देना भाई, आसान है ये, क्या दिक्कत है बताओ मुझे। बिल्कुल सिंपल सिंपल तरीके से क्वेश्चन सोल्व हो रहे हैं, तो डेफिनेटली इसको आप कर देना, ठीक है ना, हंड्रेड परसेंट आप इसे करना, ओके। फिर देखो ये वाला आप, ठीक है ना, इस क्वेश्चन के अंदर जरा चेक करो भाई, जरा चेक करके मुझे कमेंट सेक्शन में बता ही दो आज कि y variable ज्यादा है या x variable ज्यादा है। चेक करो जरा, चेक करो एक बार, y ज्यादा है x ज्यादा है। तो आप कहोगे सर यहाँ पे एक x है, यहाँ पे एक y है, बात बराबर है, यहाँ पे एक y है तो दूसरा y आ गया तो y ज्यादा है, है ना भाई। हमने नोटिस करा कि x जो है वो एक बार है, y जो है वो हमारा दो बार है, तो y ज्यादा बार है, है ना। और y ज्यादा बार तभी हो सकता है जब p और q दोनों y y term वाले हों, यस और नो, भूल तो नहीं गए भाई? पहला वाला पेज याद है, भूल गए? यहाँ पे आ जाओ जरा, ठीक है ना। P और Q दोनों y वाले टर्म होंगे तभी तो ज्यादा होगा उसके अंदर। तो ये ये वाली कैटेगरी का क्वेश्चन है, यानी कि आपको लीनियर मेथड लगाना है और dx upon में dy बनाना है, ठीक है भाई। dx upon में dy आपको यहाँ पे बनाना है। तो ये वाला कौन सा नंबर है भाई? ये हमारा फाइव नंबर है, ठीक है भाई। क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा आता है, इसमें आपको dx upon dy बनाना है। तो dx यहाँ पे है ही है, इसको वहां पे ले जाओ। यहाँ पहले सोल्यूशन में लिखो इसको, ठीक है। सॉल्यूशन में पहले ये वाली टर्म लिख लो, ठीक है भाई। y के साथ में dx है, इक्वल टू में ये वाली टर्म नोट कर दो, x के एडिशन में two into y power three के साथ में dy है। तो dx यहाँ पे सेम रहेगा, इसके डिनोमिनेटर पे ये वाला यहाँ पे dy आ जाएगा, y यहाँ पे जाके डिवाइड हो जाएगा, तो x के एडिशन में two into y power three है, डिनोमिनेटर पे y है। डिनोमिनेटर वाले y को दोनों से सेपरेट कर देंगे, ठीक है। सेपरेट करेंगे तो बनेगा dx के डिनोमिनेटर में dy है और इक्वल टू में x के डिनोमिनेटर में y है, एडिशन में two into y power three के डिनोमिनेटर में y है। तो dx के डिनोमिनेटर में dy है, इक्वल टू में x upon में y आता है और प्लस में two into y power two होता है, ठीक है भी। इस तरीके से हमारे पास वैल्यू रहता है। अब dx upon dy के साथ में p चाहिए होता है, यहाँ पे इक्वल टू में p वाला बन रहा है, तो इक्वल टू p को इधर लेके आ जाओ, ठीक है। यहाँ से p निकल के आएगा, इसको इधर लेके आ जाओ, तो dx upon में dy है, dx upon dy के माइनस में x upon में y आएगा और इसके इक्वल टू में two into y power two रहेगा। यहाँ पे इसको अब सही में p वाली टर्म बनाओ तो dx upon dy है, ठीक है, dx upon dy है, प्लस के ब्रैकेट में लिख दो माइनस में वन बाय y, ठीक है भाई, प्लस के साथ ब्रैकेट में लिखो माइनस वन बाय वाई और साथ में यहाँ पे x रहेगा। मेरे दोस्तों कुछ भी भूलना नहीं है, अगर ऊपर x है तो वहां पे भी x है, ठीक है, ऊपर x है वहां पे भी x है, तो ऊपर वाला x अलग हो गया और minus one by y bracket में करके लिख दिया, और इसके इक्वल टू में two into y power two है, ठीक है। इसे मान लो ये इक्वेशन नंबर वन है, ठीक है ना। ये हमारा बढ़िया इक्वेशन है, इक्वेशन नंबर वन। अब इसके साथ में आगे आप नोट करो जो हमारा जनरल इक्वेशन होता है, ठीक है, जो हमारा जनरल इक्वेशन होता है, तो आप कहेंगे सर जनरल इक्वेशन होता है dx के डिनोमिनेटर में dy है, एडिशन में इसके p into x है और इक्वल टू में q है, इक्वेशन नंबर टू है। दोनों को हम एक दूसरे से कंपेयर कर लेंगे, तो बाय कंपेयरिंग, ठीक है भी, दोनों को हम कंपेयर करेंगे तो बाय कंपेयरिंग, कंपेयरिंग करने पे हमारे p का वैल्यू जो x के साथ में है वो बनेगा, x के साथ में माइनस वन बाय वाई है तो माइनस वन बाय वाई बनेगा। अपोजिट में q equal to में ये टू वाई स्क्वायर आएगा और वहां पे q है तो यानी कि q का आंसर टू वाई स्क्वायर आ गया, ठीक है। तो p और q हमारे दोनों y terms में है। Integrating factor, reintegration, question finish, ठीक है। तो लिखो यहाँ पे इंटीग्रेटिंग फैक्टर I F, I F equal to e की पावर पे इंटीग्रेशन करेंगे माइनस वन बाय वाई का विद रिस्पेक्ट टू वाई, ठीक है। तो ये बनेगा आपके पास इंटीग्रेशन, माइनस सेम रहेगा और आ जाएगा लॉग वाई, ठीक है। ई और वाई आपस में चेंज हो जाते हैं तो y के माइनस में लॉग ई हो जाएगा, लॉग ई वन होता है तो y minus one है, ठीक है ना भाई, कितना है y minus one है, और y minus one को वन बाय वाई लिखते हैं, ठीक है ना भाई, y minus one को वन बाय वाई लिखते हैं, सिंपल एकदम। सो इंटीग्रेटिंग फैक्टर है वन बाय वाई, ठीक है boys and girls, integrating factor है हमारा वन बाय वाई। अब आगे आप सोल्व कर लीजिए इसको, ठीक है ना, आगे तो कुछ बचा ही नहीं इसके अंदर, आगे आप इसको सोल्व कर लो, ठीक है। यहाँ पे नोट करो, देखो पहले x है यहाँ पे इस बार, ठीक है ना, पहले x है तो x के साथ मल्टीप्लाई कर दो इंटीग्रेटिंग फैक्टर इक्वल टू में q को मल्टीप्लाई कर दो इंटीग्रेटिंग फैक्टर, और इंटीग्रेशन करना है वेरिएबल y terms में है तो y के रिस्पेक्ट पे, तो भाई x को मल्टीप्लाई करेंगे वन अपॉन वाई से, इक्वल टू में q का आंसर अपना कहाँ पे गया भाई, q कहाँ पर है, q कहाँ पर है, ये रहा, टू वाई स्क्वायर है ये, तो टू वाई स्क्वायर को मल्टीप्लाई करेंगे वन बाय वाई से, इनका इंटीग्रेशन कर देंगे हम y के रिस्पेक्ट पे, इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो x upon Y है, इक्वल टू में टू को आप आगे कर लो, ये वाला y और पावर टू कैंसिल होकर y हो जाएगा, तो y का हमें इंटीग्रेशन करना है, ठीक है। और y का इंटीग्रेशन को इंटीग्रेशन है, सिंपल सा पावर रूल लगना है, y power two by two, खेल खत्म, है ना भाई। तो आप यहाँ पे लिख दो इसको x upon y है, इक्वल टू में टू है, साथ में y power to है, डिवाइड में टू है, एडिशन में कांस्टेंट है, टू बेचारा कैंसिल हो गया, तो x के डिनोमिनेटर में y के एडिशन में y power two adding c हमारा आंसर आता है, ठीक है भाई। ये हमारे इस क्वेश्चन का आंसर आता है। तो कितना सिंपल हो गया, जो हम देख रहे के घबरा रहे थे ओ my God कैसे होगा, तो हमने उसमें आइडेंटिफाई करा भाई y ज्यादा है और y ज्यादा है तो फिर ये d x upon d y वाला टर्म है, तो सोल्व करते गए सोल्व करते गए सोल्व करते गए, सोल्व हो गया, सिंपल एकदम, ठीक है ना। तो मुझे नहीं लगता कि आपको अभी तक कोई डाउट आ रहा है, ठीक है। ईमानदार जानदार तरीके से पढ़ा रहा हूँ तो डाउट आना नहीं चाहिए। आ रहा है बताओ, कमेंट सेक्शन में बताओ डाउट आ रहा है, करो यार कमेंट करके बताओ आ रहा है नहीं आ रहा, हो जाएगा, कर लोगे ना लीनियर मेथड, चाहे d y by d x वाला हो चाहे d x upon d y वाला हो, दोनों हो जाएंगे। बताओ जल्दी बता दो यार क्या कर रहे हो आप, हो जाएंगे ना पक्का। चलो फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। और ये क्वेश्चन देखो फिर, ठीक है, इस क्वेश्चन ने आपकी यादें ताज़ा कर दी होंगी, सैंपल पेपर का क्वेश्चन। यार हमने आपको जो भी क्वेश्चन करवाए, अगर वो क्वेश्चन करने के बाद आप ये क्वेश्चन कर पाए तभी तो मतलब है हमने पढ़ाया आपको सही से, वरना क्या ही फायदा है। तो मेरे दोस्तों इस वाले क्वेश्चन को यार आप करके देखो अब, ठीक है, टाइमर हम लगा देते हैं, आप इस क्वेश्चन को करके देखो। कितना समय लगाऊं, एक मिनट सही है, चलो एक मिनट में करो, ठीक है। वन मिनट का टाइमर हमने लगा दिया है, जरा आप करिए ये वाला क्वेश्चन, कर पाते हैं नहीं कर पाते, थोड़ा स्पीड से करिए, ठीक है, फटाफट स्पीड से करिए मेरे दोस्तों, जल्दी जल्दी फटाफट करिए, ठीक है। टाइमर स्टार्ट हो चुका है, जल्दी जल्दी करिए, ठीक है, ओके। और वीडियो को शेयर करते रहो यार।
वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो, उनको भी बता दो कि ये मोस्ट से भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है। तो करिए जरा, देखो थर्टी टू थर्टी वन, जल्दी करो फटाफट स्पीड से my dear student, जल्दी जल्दी फटाफट, समय खराब नहीं करना है my dear student, जल्दी कर दीजिए। यस और नो ही बता दीजिए कि कर पा रहे हैं या नहीं, बोलो। ये कौन है? यश, ओके यश, ठीक है यश है भाई। ओ ये ट्रिंग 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 आपके उसमें आई थी है मेरे दोस्तों, ट्रिंग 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 आपको सुनाई दी? कोई बात नहीं, नहीं सुनाई, देखो टाइम अच्छा नेगेटिव टाइम जा रहा है, कोई नहीं, चलो हटाओ इसको, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आपने कर लिया होगा, आंसर आपका आ गया होगा। आसान है, काफी सिंपल है, काफी आसान है, ठीक है। आइए हम आपको करवा देते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो देखो ये टाइप टू क्वेश्चन की कैटेगरी का है, है ना। D Y by D x है, बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन ये टाइप टू कैटेगरी का क्वेश्चन है, हमें इस एक्स को यहाँ से हटाना पड़ेगा। तो हटाना पड़ेगा तो आप इसको नोट करेंगे, x के साथ में d y by d x है, ठीक है भी, x के साथ में d y by d x है, एडिशन में टू इंटू वाई है और इक्वल टू में सिंपल x power three है। वैल्यू x से हम डिवाइड कर देंगे, तो x को हमने x से डिवाइड करा, साथ में d y by d x है, ठीक है। D y by d x के एडिशन में टू इंटू वाई के डिनोमिनेटर में x है, इक्वल टू में x power three के डिनोमिनेटर में x है। ये वन हो गया तो सिंपल सा d y by d x है। D y by d x के साथ में हमने इसको टू बाई एक्स करके लिख दिया और साथ में y है, इक्वल टू में सिंपल x power to है। अब ये क्योंकि एम सी क्यू क्वेश्चन है तो यहाँ पे हर स्टेटमेंट लिखने की नीड नहीं है। You know very very well, जो y term के साथ होता है वो p का वैल्यू है और इंटीग्रेटिंग फैक्टर में p ही चाहिए होता है, तो टू बाई एक्स हमारा p है, ठीक है ना। जो हमारे p का वैल्यू है सिंपल सा टू बाई एक्स है, तो integrating factor integrating factor exponent पे इंटीग्रेशन करना है टू बाई एक्स का विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो भाई e की पावर पे टू आगे आ जाएगा और साथ में log x आएगा, x और log आपस में चेंज हो जाएंगे, तो x power to पे log e हो गया, ठीक है, x power to पे log e हो गया, log e one होता है मेरे दोस्तों, log e one होता है, इसका मतलब ये बना कि हमारे क्वेश्चन का आंसर x power to है, ठीक है ना भाई। x power to है तो x power to यानी कि ऑप्शन नंबर सी है, ठीक है भाई। x power to का मतलब है ऑप्शन नंबर सी है, तो बिल्कुल एकदम जेन्युइन हो गया अब तो, है ना। जो आपकी कंप्लेंट थी सर ये आप एक टॉपिक एक टॉपिक आप नहीं करवा रहे नहीं करवा रहे, करवा दिया आज हमने, और देखो कितना सिंपल था मेरे दोस्तों, कितना सिंपल था। अब मैं आपको होमवर्क देता हूँ, ठीक है।
होमवर्क आपका ये है कि इसको कंप्लीट सॉल्व करके आंसर बताओ क्या है, ठीक है। कंप्लीट सॉल्व करने का मतलब है जैसे ये वाला कंप्लीट आंसर है ना, ये वाला अपना कंप्लीट आंसर है, ठीक है, ये वाला कंप्लीट आंसर हो गया, ये वाला कंप्लीट आंसर हो गया, तो ऐसे करके कंप्लीट आंसर इस क्वेश्चन का क्या है वो आप मुझे बता दो, ठीक है ना। अकॉर्डिंग टू एम सी क्यू हमने कंप्लीट कर लिया है, अब कंप्लीट आंसर आप मुझे बता दो कितना बनेगा, बताओगे डेफिनेटली? चलिए बता दीजिए। और इसका पी डी एफ हम आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवा देंगे, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो। तो भाई आज हमने आपको डिफरेंशियल इक्वेशन का सबसे ज़बरदस्त और सबसे आसान, बिल्कुल इजी इंटीग्रेटिंग फैक्टर वाला लीनियर मेथड कंप्लीट करवा दिया है। अगली क्लास में मुलाकात करेंगे और कुछ नया आपको सिखाएंगे। ओके, चलिए बाय बाय, गुड नाइट।